पढ़ने का मन नहीं है मम्मी, पढ़ने बैठता हूँ, बुक्स खोलता हूँ तो 10 मिनट में नींद आ जाती है, लगता है कि कुछ और ही कर लो, है ना। बीच में जब वीडियो गेम्स खेल रहे होते हैं, फोन पे स्क्रॉल पे स्क्रॉल पे स्क्रॉल पे स्क्रॉल इन्फिनिटी करते हैं, तो दिमाग बोलता है, दिल बोलता है कि बेटा पढ़ ले, यही टाइम बाकी है पढ़ने का। बट फिर भी जानने के बाद भी, रैशनली जानने के बाद भी कि अब नहीं पढ़ेंगे तो कब पढ़ेंगे, फिर भी हमारा हाथ चलता है, फिर भी हम अपने ब्रेन के बटन को स्विच ऑफ दबा देते हैं। Why are you so lazy? Said mum, asked mummy and papa. क्यों हो तुम इतने आलसी? क्यों नहीं तुम जो हो उठते हो और थोड़ा पढ़ाई कर लेते हो? जिंदगी तो तुम्हारी है, तुम बर्बाद करोगे तो तुम्हें ही घिसने पड़ेंगे अपने जूते फिर आगे अपने बच्चों को खाने पिला खाना खिलाने के लिए, राइट? बोल सकते हो कि आप एनर्जी सेविंग मोड में हो, पर ये क्यूट सिर्फ मीम में लगता है। असली जिंदगी में अगर इस तरीके की एनर्जी सेविंग करोगे तो बाद में आपको मनी सेविंग करना पड़ेगा। तो exactly what is the reason behind your laziness? आज का सेशन उन सब बच्चों के लिए है जो सोचते हैं कि यार हमें पता है कि हमें पढ़ना है, पर शरीर हिलता ही नहीं। शरीर जब स्टडी टेबल पे पहुंचता है, दिमाग वहीं वीडियो गेम्स में रह जाता है, दोस्तों में रह जाता है या बिस्तर पे रह जाता है, right? So what is the real reason you are lazy? I am going to tell you that you are not lazy. जो आपको फील हो रहा है वो मैं आपको बताने वाली हूँ आज के पूरे वीडियो में। You will feel more connected to what I am telling you right now than anything else that you've heard before. ठीक है? Make sure that you watch today's video till the end, क्योंकि बार-बार मैं कहूंगी गाइज, ये जो आपके कुछ साल है टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ और अगर आप ड्रॉप लेते हो, इन सालों में अग-, इन सा, इन साल में अगर आपने घिस लिया, आपने पढ़ाई कर ली, तो जिंदगी में आगे कम घिसना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रही कि क्लास 10 के बाद मजे हैं, क्लास 9 के बाद मजे हैं, क्लास 12 के बाद मजे हैं, नहीं, बट इसमें अगर आपने मैक्सिमम स्ट्रगल कर ली इस पीरियड ऑफ टाइम में, तो by the time you become an adult कम घिसना पड़ेगा। Life example, let me tell you, I studied a lot in my class 11 and 12 and my college. बीच में मैं जरूर लड़खड़ाई थी, बट वापस से अपने आप को स्ट्रॉन्ग किया कॉलेज में, राइट? इसके वजह से आज I have achieved at least 80% of what I thought I will achieve by the time I turn 30. मैंने सोचा था कि यार एक फॉरेन कंट्री जरूर जाऊंगी अपने खुद के पैसों से, किया मैंने। मैंने सोचा था कि मैं घर लूंगी, चाहे लोन पे लिया हो, बट हाँ मैंने कोशिश की, है ना। मैंने सोचा था मेरी शादी हो जाएगी, बच्चा हो जाएगा, that's what I had thought for myself. मैंने सोचा था कि यार एक वेकेशन पे जरूर जाऊंगी साल में एक बार, चाहे वो इंडिया में हो या बाहर हो। I am able to do that. But on the other hand when I see a cousin of mine, दूर का कजिन है, मुझे अभी भी याद है कि जब हम पढ़ते थे सारे कजिन्स, वो बच्चा बिल्कुल नहीं पढ़ता था, वो बस अपना पूरा हाथ घुमाता रहता था बॉल की तरह, पढ़ाई नहीं करता था।
आज वो बेचारा इतना मेहनत कर रहा है, सुबह से रात तक मेहनत, घिस रहा है बिल्कुल काम में। I am not saying his work is small, I am not saying वो जो कर रहा है वो बेकार है, कर रहा है, है ना, बट अगर शायद वो पहले पढ़ लेता, शायद वो पहले अगर वीडियो गेम्स में अपना टाइम जायर नहीं करता तो आज वो एक बेटर पोजीशन में होता। इतना उसको घिसना नहीं पड़ता छोटे छोटे यू नो खुशियों के लिए। तो guys, today session is a session that will एक तरीके से ना हो गया वो बोलना कि मार्क्स मैटर नहीं करते। मार्क्स मैटर करते हैं क्योंकि वो आपकी मेहनत दिखाते हैं, वो दिखाते हैं कि आपने अपने लेजीनेस को ओवरकम किया है, है ना। तो आज का सेशन इसके लिए ही है कि भैया आपको करना क्या है। इफ यू आल्सो फील कि I despite knowing there is exam tomorrow, मैं बैठ के जो है फोन में कुछ कुछ देखता रहता हूँ, दिल में धकधकी होती रहती है, बट हाथ हिलता ही हिलना बंद नहीं होता, right? So that is what we are gonna talk about today. I hope you are ready. Now, first let us talk about procrastination. होता क्या है procrastination? Procrastination मतलब आपके सामने जो एक important task है, जो important काम है, उसको आप तुरंत नहीं करते, उसको आप एंड तक छोड़ देते हो। आप कहते हो कि यार मुझे करना ही नहीं है, मेरा मन ही नहीं है करने का, राइट? एंड जब वो टाइम आने लगता है, आपका दिल धुक धुक करने लगता है एंड यू एंड में इस पसीने आने लगते हैं। इस procrastination के चक्कर में बहुत बच्चे पीछे रह जाते हैं। Now, how common is procrastination? You will not believe, but according to a study, 87% of students said they procrastinate. I also was one of them जो हर चीज को एंड मोमेंट तक छोड़ती थी। फिर मैंने अपना पूरा एटीट्यूड बदला एक ऐसा ही सेशन सुनने के बाद, है ना। Not just that, men apparently are more likely to procrastinate than women. मतलब आदमियों के आदमियों के अंदर ज्यादा वो रहता है कि हम टाइम वेस्ट कर ले, शायद लड़कियों को नहीं, क्योंकि लड़कियों को घर में बैठा यू नो बैठ के देखते ही मम्मी पापा को कुछ होने लगता है, उठो काम करो काम करो, तो उनको आदत नहीं होती इतना आलस की, right? Now because you procrastinate, exam से एक दिन पहले आप पढ़ाई करते हो, तो again according to the same study more than 70% of all students at least एक दिन वो नाइन ऑल ऑल नाइटर करते हैं। ऑल नाइटर मतलब एग्जाम से एक पूरी रात बिना सोए पढ़ाई करते हैं। That happens because of procrastination. अब करते क्या है, प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं। सबसे ज्यादा लोग मूवी देखते हैं टीवी पे, सोशल मीडिया करते हैं, सोते हैं, टेक्सटिंग करते हैं, फोन पे बातें करते हैं, पता नहीं किन लोगों से। मुझे तो कोई फोन ही नहीं आता, जब फोन आता है स्पैम का आता है। They hang out with their friends, you know, they play games, they read, some of them shop, या अमीर बच्चों वाले 8%, है ना। तो these are the different methods of procrastination.
ना आप कहोगे कि मैम हम ऑटोमेटिकली LAZY ही होंगे ना, इसलिए हम ये करते हैं। बट एक्चुअली आलसी एक, एक असली रीजन नहीं है why you procrastinate. Today I am going to tell you very important anti procrastination tips that will practically work in your life. This is your master teacher Surabhi Gupta from Vedantu. Make sure that you watch today's session till the end. Do not forget to give a thumbs up to this video. Subscribe to the channel क्योंकि आपको पता है इस चैनल पे हम आपके लिए अमेजिंग कंटेंट लाते हैं. And of course share this video with one friend, one that person that you think that requires this video. ठीक है, चलो शुरू करते हैं। तो गाइस पहले तो कुछ इमेजेस आपको दिखाते हैं। यहाँ पर एक बच्चा है, वो जो है घर तक पहुंचना चाहता है, बीच में ब्रिज है, ब्रिज में एक होल हो गया है। आप होते तो क्या करते? क्या आप सोचते यार यहीं पर सो जाते हैं, घर तो कहीं भी हो जाता है जहां रहे। आप या टेम्पररी सोल्यूशन ढूंढोगे या कुछ परमानेंट सोल्यूशन ढूंढोगे? वैसे यहाँ पर इमेज है कि भैया बच्चा आपका फ्रेंड बाथटब में नहा रहा है, आ-, एक सांप आता है, तो क्या आप उसकी हेल्प करोगे? क्या आप सोचोगे कि हेल्प कैसे करनी है? या आप कहोगे सांप आया, डेंजर आया, मैं तो भाग रहा हूँ भैया तुम अपना देख लो, है ना? या फिर कभी अगर आप पे चॉइस आए कि भाई कल एग्जाम है, चलो दो थोड़ी आया आ-, आवारागिरी करते हैं या पढ़ाई करते हैं, what is your first instinct, what would your choice be? ये जो आपके तीन क्वेश्चंस हैं, वीडियो को पॉज करना और थोड़ा सोच के जवाब देना। This tells us your state of mind, what kind of a person you are right now. Honestly जवाब देना, क्योंकि गाइस ऑनेस्टी बहुत जरूरी है आज के सेशन में। अपने आप से, किसी और को थोड़ी ना बताना है, राइट? थोड़ा सोचना। If you think in सब चीजों को देखे कि हाँ भाई मेरे अंदर प्रॉब्लम है, procrastination की प्रॉब्लम को तो मुझे फोड़ना है, तो चलो इसके बारे में और बात करते हैं। नॉर्मली लोगों को लगता है कि हम प्रोक्रेस्टिनेट इसीलिए करते हैं क्योंकि हम LAZY है। Let me burst this myth. एक STUDY हुई थी जिसमें कि एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स को लिया गया था जो अपने आप को बोलते थे हम बहुत प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं, हम बहुत LAZY है। इन 100 बच्चों में से बच्चों को 50-50 ग्रुप में डिवाइड कर दिया था। जो पहला ग्रुप था वो था, अ, फन ग्रुप, और जो दूसरा ग्रुप था वो था एग्जाम ग्रुप। ठीक है, मैं खुद बना रही हूँ ये नाम। तो एग्जाम वाला जो ग्रुप था उनको बोला गया था कि आपके सामने ये टास्क है, आपको ये टास्क करना है, और अगर आपने ये टास्क अच्छी तरह किया तो आपको अच्छे ग्रेड्स मिलेंगे, आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। दूसरा जो ग्रुप है उसको बोला गया कि भैया तुम्हारी मर्जी है, ये टास्क है, करना चाहो तो कर लो, नहीं करना है तो मत करो। You will not believe, but दोनों ग्रुप इक्वली LAZY थे। जिन लोगों को बोला गया था कि भैया ये एग्जाम में मार्क्स काउंट होंगे, ये तुम्हें करना ही करना है, उन लोगों ने बिल्कुल भी टास्क नहीं किया। उन्होंने लास्ट मोमेंट तक वीडियो गेम्स खेला, बातें की, मजाक उड़ाया, बट टास्क नहीं किया। बट उन बच्चों से जिनको बोला गया कि ये टास्क तो बस मजे के लिए, करो नहीं करो फर्क नहीं पड़ता, उन बच्चों ने वो टास्क जल्दी जल्दी मजे मजे में निपटा दिया।
That means that most of you who are lazy, who procrastinate, is because you fear failure. आपको लगता है मैं शुरू करूंगा खत्म होगा या नहीं होगा पता नहीं, डर लग रहा है, कभी ए प्लस आएगा या नहीं, पास भी हो जाऊंगा, तो आपको लगता है उस फेलियर को फेस करने से अच्छा मैं करूं ही ना, है ना। मतलब आपको डर लगने लगता है कि यार ये टास्क करना पड़ेगा, करना पड़ेगा, एग्जाम में आएगा, you don't do it, right? That is one problem. अब let us for example, वही स्टडी हमें ये भी बताती है कि 48% से कि यार I just, चलो ये बाद में देखेंगे, ठीक है ना। How to overcome this problem, increase your self confidence. Guys, failure सबको होता है, है ना, सेटबैक सबको होते हैं, बट अगर हम लोग जंग में जो है कदम भी नहीं रखेंगे तो जीतने की तो बात कभी होगी नहीं। जैसे बहुत लोग बोलते हैं कि मैम हम लॉटरी टिकट खरीदते नहीं, बेकार है, टाइम वेस्ट है। तो पर अगर आपने लॉटरी टिकट कभी खरीदी ही नहीं तो कभी जीतोगे भी नहीं, पॉसिबिलिटी प्रोबेबिलिटी ही नहीं होगी। लॉटरी टिकट लोगे तो एटलीस्ट कोई तो प्रोबेबिलिटी होगी कि आप जीतोगे। वैसे ही जंग में एंटर तो करो, शुरू तो करो पढ़ाई, है ना, तो जरूर आप जीतोगे, right. Another fear that students have is getting overwhelmed. बहुत सारे बच्चों को लगता है कि यार बहुत सारा है, बहुत सिलेबस है, सुनामी की तरह सिलेबस आ रही है, थप्पड़ पड़ रहे हैं हमें क्लास 11 और क्लास 10 के, ठीक है, इसीलिए वो शुरू ही नहीं करते, वो डर जाते हैं looking at the amount of work. अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो there are two things you can do. First is visualization. इसके बारे में मैंने बहुत बात की है पहले भी कुछ वीडियोस में कि एक बार एक साइंटिस्ट, कुछ साइंटिस्ट ने स्टडी किया था कि जो लोग, कुछ लोगों से पियानो बजवाया और कुछ लोगों को बोला तुम इमेजिन करो, विजुअलाइज करो कि तुम पियानो बजा रहे हो, एंड ये देखा गया कि ब्रेन का सेम पार्ट जो है स्टिम्युलेट हो रहा था जब लोग कर रहे थे पियानो और जब लोग सोच रहे थे पियानो के बारे में। वैसे ही if you think that you are not able to study, that you don't want to do a test, you don't want to do an assignment, बहुत ज्यादा है, बहुत मेहनत है, पहले स्टेप है विजुअलाइज करो that you are going to the study table, paper ले रहे हो, पेन ले रहे हो, you know, you do all of that process in your mind, and आपका ब्रेन का वो पार्ट स्टिम्युलेट होने लगता है, तो मोटिवेशन तो एकदम ही आती है, right? That is one thing you can do. Second is, अगर टास्क बहुत भारी और बड़ा लग रहा है तो break down the task into small steps. Start with, ठीक है भाई बहुत चैप्टर्स है, चैप्टर का इतना ही पार्ट आज मैं करने वाला हूँ। वंस यू स्टार्ट अकम्प्लिशिंग, वो अकम्प्लिशमेंट वाली फीलिंग अंदर आने लगती है ना आपके, तो आप पूरा चीज खत्म भी कर लेते हो और खुशी भी बहुत होती है। Another reason why you are, why you feel lazy, why you don't want to study is because आपका गोल नहीं है। आप सोचते हो कि आज पढ़ाई करूंगा, पर क्या पढ़ोगे, क्या आपका इंटेंशन आज क्या खत्म करना है।
You start getting stressed out when you sit on the study table without an agenda. तो ये आपको नहीं करना बच्चों, आपको एक एजेंडा रखना है, बल्कि हर दिन का एजेंडा रखो कि आज मैं ये काम निपटाऊंगा, कल मैं ये काम निपटाऊंगी, right? Once you have a clear goal then you will able to achieve it properly. ठीक है, मोटिवेटेड रहोगे आप, क्योंकि हर दिन जब आप कुछ गोल अकम्प्लिश करोगे अगले दिन का इंतजार आपको उतना ही रहेगा। Now let's come to the Mahadev of why you are lazy or why you don't feel like studying. Distraction and temptation. मैंने आपको पहले भी बता रखा है इस मॉलिक्यूल के बारे में, डोपामीन। डोपामीन क्या एक मॉलिक्यूल है जो हमारा ब्रेन रिलीज करता है when we feel good. When you watch your favorite TV show, dopamine. When you go out with your friends, dopamine. When you, uh, you know, uh, play video games, dopamine. आजकल प्रॉब्लम क्या है कि हम वीडियो गेम्स भी खेल रहे हैं, दोस्तों से बात भी कर रहे हैं, जंक फूड भी खा रहे हैं, सब साथ साथ, तो ब्रेन इतना डोपामीन रिलीज कर देता है, इसको बोलते हैं डोपामीन स्टैकिंग। जब आप बहुत सारी स्टिम्युलेटेड चीजें साथ में करते हो, है ना, तो आपका ब्रेन का हाई लेवल हो जाता है डोपामीन का। तो छोटी छोटी चीजों में आपको खुशी नहीं मिलती, डोपामीन नहीं मिलता। तो पहले के लोग जो है बाहर वॉक करते थे, इवनिंग वॉक, उसी में उनको डोपामीन मिल जाता था। साइकिलिंग के जाते थे, उसी में उन्हें डोपामीन मिल जाता था। पर अब आपने इतना ज़्यादा अपने आप को स्टिम्युलेट कर दिया है कि छोटी चीज़ें जैसे पढ़ाई करना, टेस्ट में एक टेस्ट अच्छी तरह करना, उसमें आपको डोपामीन नहीं मिलता। तो what you need to do is dopamine fasting. मुश्किल है, बहुत मेहनत है, बट कंट्रोल करना है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप पाँच घंटे अभी आप स्क्रीन टाइम कर रहे हो, उसे चार घंटे करो, और जो एक घंटा है उसमें फास्टिंग करो, डोपामीन फास्टिंग, जिसमें आप ये हाईली स्टिम्युलेटिंग चीजें जैसे टीवी, स्क्रीन, ये सब मत देखो। थोड़ा अपने आप को स्लो डाउन करो, बुक पढ़ो, पार्क में वॉक करो, अपने फैमिली से बातें करो, क्रिएट करो, हॉबीज लो जैसे drawing, that will lower your dopamine का बेसलाइन। उससे क्या होगा, जब आप पढ़ाई भी करोगे तो उसमें भी आपको खुशी मिलेगी। डिस्ट्रैक्शंस आपको लगेगा कि यार अब तो जरूरत नहीं है, ठीक है। So that is what you can do. Next is perfectionism. कुछ बच्चे होते हैं जो बोलते हैं कि यार हो ही नहीं रहा, कर रहे हैं पर हो ही नहीं रहा, कर रहे हैं बट सेवेंटी आ रहे हैं, सिक्सटी आ रहे हैं, हम तो कर ही नहीं रहे, बेकार है, सिक्सटी ला रहे हैं तो पढ़ने का ही क्या फायदा। तो वो बच्चे हैं जिनको लगता है कि आप मेहनत कर रहे हो तो you should get a perfect score, but ऐसा नहीं होता। मेहनत एक ऐसा नहीं है कि आपने आज मेहनत की और कल स्कोर आया। मेहनत को इंक्रीज करना पड़ता है हर टाइम, मेहनत करते रहना पड़ता है, right. And it is important कि हम थोड़ा सा सेल्फ कंपैशन दिखाएं। सेल्फ कंपैशन क्या होता है कि बच्चों देखो, किसी और से प्यार करना बहुत ही आसान होता है, पर अपने आप से प्रेम करना वो बहुत मुश्किल होता है, है ना। मतलब you always find faults in yourself, you keep saying कि यार हम ये है, हम वो है, हम इतने बुरे हैं, हम उतने बुरे हैं, बट अपने आप से प्यार करोगे ना तो ये प्रॉब्लम भी हट जाएगी।
अब I know you might say कि मैम समझ आया, मजा आया, बट शुरू कैसे करें, फर्स्ट स्टेप क्या ले? तो first step you need to do is have a plan. आप एक हफ्ते का प्लान बनाओ, सोचो एक दिन में क्या करोगे, अपने आप को ओवरवेलम मत होने दो, डोपामीन थोड़ा सा कम करते रहो हर दिन, राइट? और याद रखो गाइस कि आप लेजी नहीं हो, आप ये नहीं कि अंदर से ही लेजी हो, बाहर जो है बालकनी में बैठ के फोटोसिंथेसिस करना चाहते हो, नहीं। बात ये है कि आपके पास इतने डिस्ट्रैक्शंस हो गए हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा लगने लगता है कि यार एग्जाम के लिए, इसलिए आपको डर के वजह से कि फेल ना हो जाओ, आप पढ़ाई ही नहीं करना चाहते। So you need to overcome that, and I am telling you this again, अभी मेहनत कर लो जिससे बाद में ना घिसना पड़े, क्योंकि दुनिया बहुत बड़ी है, गर्मी बढ़ती जा रही है, इतनी धूप में जब घिसोगे ना चप्पल नौकरी के लिए तो रोना आ जाएगा। And I am telling you with experience of people that I have seen around me, जित जो बच्चे मेरे साथ इलेवन ट्वेल्थ में मुझसे डबल पढ़े थे ना, आज वो अलग ही प्लेस्ड है, और मैं सोचती हूँ कि यार काश मैं भी उतना पढ़ ली होती, right? So that is it for today. I hope you like today's session. Do not give, do not forget to give a thumbs up, subscribe to the channel, share this video with your friends, और मिलते हैं अगले सेशन में। Bye bye.